ये कहानी एक बहुत पुराने हवेली की है, जहां पर भूतों ने कबजा कर लिया था देख भाई, ये वाला घर लिया है मैंने पर भाई, ये घर तो बहुत डरावना लग रहा है अबे, इस मकानी केमत पूरे 40 लाग रुपे हैं और इसके मालिक ने, मुझे 25 लाग में बेचा है, समझ रहा है पूरे 15 लाग का मुनाफ़ा, चल तो ये अंदर से दिखाता हूँ भाई, मुझे बहुत डर लग रहा है अबे, चल कुछ नहीं होगा भाई, ये तो वही है न, जो नीचे खड़ाता ये हम तो पहले उपर कैसे आ गया अब समझ में आ रहा है, 40 लाग का मकान 25 लाग में क्यों दे दिया भाई, अगर जान प्यार है, तो यहां से चलते है भाई, ये गिट हवा से भी तो खुश सकता है और वैसे भी देख, हवा की ये तेज चल रही है, और मेरे पुरे 25 लाग पर लगें इसमें, मैं नहीं जा रहा भाई यांसे भाई, तुझे मरना है तू मर, मैं तो चला कोई नहीं नहीं जाएगा लोग आते तो अपनी मर्जी से हैं लेकिन जाते हमारी मर्जी से हैं लगता है ये मकान में छोड़ना पड़ेगा, गये मेरे 25 लाग भाई, मैं कैसे बाबा को जानता हूँ, जो इन भूतों को भगा सकते हैं, और वो ही तेरी मदद कर सकते हैं भाई, जल्दी चल, लेकर आते हैं उनको बाबा, ये देखो बास बच्चा, मुझे सब पता है, ये 40 लाग का मकान तुझे 25 लाग में मिला है न, हाँ बाबा और तुझे यहाँ पर ये सारे भूत परेशान कर रहे हैं, हाँ बाबा तुफिकर मत कर बच्चा, मैं इन सारे भूतों से तुझे छुटकारा दिला दूँगा लेकिन इस काम में मुझे 6 महीने लगेंगे, क्योंकि ये भूत बहुत शक्तित साली है मुझे मंजूर है बाबा इस काम में मुझे थोड़े समान की जुरत पड़ेगी, जैसे काली चील का पीला मूद, हरे गोड़े का काला पेशाब, और सफेज चमकादर की हरी तक्टी, तुझे लाके देनी पड़ेगी अरे बाबा, मैं ये सब कांस लेका हूँगा तो लाई क्यावन अजार रुपे, ये सारा समान में खोद लिया हूँगा, और सुन, छे महीने तक तुझे इस जगा पे बापस मुड़ कर नहीं देखना, जा चल बाई, छे महीने पूरे हो गया, अब तक तो उस बाबा ने उन भूतों को भगा दिया होगा, चल जो उस्ताद, अरे, ये तो छे महीने पहले खंडर का, जो मैं बाबा को देखे गया था, ये पांच मंजली में मकान किसे ने बना दिया, अब या बाबा नहीं तो बनाया ये, रुको भी, बाबा को बलाता हूँ, बाबा, ओ बाबा, ओ बाबा, अब या बोल, अरे मैं तु और छे महीने बाद, उनके मकान को पांच मंजल का ठोक के, उसमें किरायदार छोड़ देता हूँ, बेटे, ऐसी थोड़ी नाम एरिया के नंबर बन बिल्डर बन गए है, अबे, तु क्यो हसरा है, अबे, हसेगा क्यों नी, ये ही तो मैं काम दिलाता है, अयो रिमा,